नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स आननं रनंगीरं, जानकी सोखनाशनं। कपीशं अक्षहंतारं, रांदेलं साखयंकरं। पुरुद्धर्वालम्यशोथैर्यम् निर्भजत्वमरोगता अजाद्यम्वाद्वटुपंच अनुमस्मर्नाथभवे अजाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद झाल झाल कर दो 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 कर प्रकाश इंडस्टिस का टेंडर मेरे ही नाम होता रहा है और इस साल का टेंडर भी देख लेना मुझी और मेरी कंपणी के लावा किसी और को नहीं मिलेगा सर वहां के लिए किसी का एक्सिडेंट हो गया है यह यक्ता है कोई हच्छा हो गया है तरह देखो क्या मामला है है क्या वह वह है जल्दी अगुलों उसको बुला अरे यह और तो पेट से हैं अभी ने जलते हैं यह कॉंट्राक किलर्स हैं जो अपने पेट के लिए नहीं सिर्फ पैसे के लिए मटर करते हैं इन सब के पीछे जो राक्षास है वो और कोई नहीं भाई काम हो गया शाबाश यह भैरो जो अन्याय का ठेके दार्शासक है यह अपने आपको इस मंदिर का धर्म रक्षक कहका है आपका काम हो गया वैरी गुड भैरो देव ने हमेशा मेरे संदे को परवाद किया अब इस टेंडर को लेने वाला यहां कोई भी नहीं है अबसे सब कुछ मैं हूँ मैं तुमको 25 लक्स ज्यादा ही देता हूँ पैसे के लिए उसने अपनी पत्नी को मा ढाला कही उसके ससुर की जायदा उसके हाथ से न निकल जाए इस डर से उसने अपनी पत्नी की बहन को डरा धमका कर उससे शादी भी कर ली वो इतना चलाक है कि उसने जितने भी लोगों को मारा है उसके खिलाब कोई सबूत नहीं छोड़ता जितने भी मर्डर करता है और में ये सीधा तालुक नहीं रखता क्योंकि उसका गुसा ही उसका भरोसे मंदस्तर है इसलिए पहले लेयर के जरिये दूसरे लेयर को पॉइंट करता है बोड़ी सा बिहार, जहारकन और उत्रपदेश के कांट्रेक्ट किलर्स को इस्तमाल करके मडर करता है ताकि बहरव और उनके करीबी सहयोगी के साथ इसले लेयर में काम करने वाले किलर्स कोई डारेक्ट कॉन्टेक्ट न रखें वंस जील खत्म होने के बाद वो सबी उसके लिए सिम कार्ट को डिस्ट्रॉई कर देते हैं सिर्फ नाम के लिए बहरव फाइनेंस का अपनी चलाने जैसा दुनिया की आखों में धूल जोकर कारोबार चलाने वाला ये वाइट कॉलर क्रिमिनल अपने सोसाइटी में एक वी आइपी की तरह जी रहा है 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 अज है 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 यह थक्लिफ थी से मैंने पैसा उदार लिया था लेकिन वो लोग बीटे सिर्फ दो हजार रुपिय के लिए मेरी बैक चिंकर ले गए तुम्हे उसे मेरा नाम बताना चाहिए था पर उसने ध्यानी नहीं दिया मेरे नाम बोलने के बाद भी उसने ध्यान गूंस और पर दो क्वं है रही है राजकर और जानते हूं इस शहर के हर एक के दिल पे राज करने वाला फंदर्द है वह वह अगर हमदर्द है तो मेरा भाइब किसी से कभने है इनकी एक नजर पढ़ने से पहाड करने वाला उग्र नर्सिंग को अपी भक्ती से प्रभावित किया ऐसा भक्त प्रहलाद है रे वो भक्त प्रहलाद तुम्हारा मतलब बच्चा है क्या वो प्यार बाटने को बच्चा नफरत करने वाले को दुश्मन विश्वास करने वाले को इश्वर और गरीबों का मसीहा दुश्मनों का दुश्मन राजाओं का राजा ऐसे है राजा इम्मत वाला बातशाव चार्सो चालिस ओल्ड का जटका बिंदार वाइटर बढ़ियां एक्टर उसे देखने से इश्वर का रूप याद आएगा बिना मुकुट का राजकुमार वन एंड ओनली अंजनी पूत्र सुप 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 तेका इन बातों को सुनने के बाद मैं तो असका बैटर तो हैою मैं उनसे एक पर मिलना चाहता हूं। ए तुछ चुपरे जा रहे और उसे पगड के यहां पर लेक्ट आओ। सुनो या प्रीज मत जा रहे जल्दवाजी में तो जलत कगम तो भाव। अहां। क्या चमक है, क्या ग्लेमर है। आपके परसनेलिटी के बारे में जो सुना था वो बहुत ही कम था। किसी की तारीफ करने के लिए मजबूर नहीं करना चाहिए। जो हमें पसन करेगा वो सम्मान भी करेगा, और जो पसन नहीं करेगा, वो हम से दूर हो जाएगा। अरे! यह यह क्या वो राजा। अरे! राजा मत बोल! अपना राजा भाई बोल! जो पैसे तुम्हारे बॉस को देने वाला था तुम्हेरे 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 तुम्हा जाओ काट डालो इसे है укेंष है बिर्खोर पजुम्हेर तुम्हेरे लिंग जचे क्यंद करिक सेindiते गालो एता बढा़ मि겠습니다 ी ल לי में झाल धा है खुह बारो खुँबए रवट अजग खुशशशशश़ और चुशश मैं आपके कटाउट को दूद का अविशेद करा रहा हूँ लेकिन ये सब तूने क्यों किया है ये क्यों बनाया उसे माला क्यों पहनाई और दूद से इसका अविशेक क्यों हो रहा है ऐसे सवाल नहीं पूछते हम अन्नदान भी करेंगे रक्तदान भी करेंगे सिंपल कटाउ के लिए ऐसे है तो दिल में मंदिर भी बनाएंगे हा भाई चीक है अब आराम से नीचे उतरा मेरे भाई अब ये कलाओ प्रेमियों कला के पुजारी कला पसंद करने वालों कलाकारों सापधान इसी जगह पर कुछी मिनिटों में अभी आपके सामने गाना गाने के लिए आ रहे हैं आप सब का दिल बहला आने के लिए हमारे राजभाई बजाओ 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 रे इश्वाश पार्डि यह आंटी कौन है शेकर के गर ब्याज के पैसे मांगने के लिए गया था वो गर पर ताला लगा कर भाग गया यह बुढ़िया वहां बैटी थी इसलिए मैं इसको उठा के लिए आया कैसा लगा एई अगर यह बात मार्केट में गई तो मेरी इजत खराब हो जाएगी पल खाना है तो पत्थर मारना ही पड़ेगा अरे फोन है एक जूस लेकिया ना बिटा यह शेकर क्या बोल रहा है जरा सुनो लॉड्स भीगर में रख रहा हूं हाँ प्याज का पैसा चुका कर यह बुड़ी को कभी आसे ले जाए अब नहीं आँगा मैं जा रहूं यहां स पर यह बुड़िया प्याज के तौर पर तुम ही रख लो पेवकूफ कहींगा है यह क्यों बखरा रहे तू मेरी दादी है ना सुबह सुबह नाश्तों में करें इडली के साथ चिकल मांगेगी अरे बाई ऐसे वक्त में यह तुम क्या बोल रहे हो राज कुमार की फिल्म बाद भी तुम्हें अकल ही आई क्या नहीं तुम जितना भी एमोशनली बात कर लो मेरी दादी मेरे साथ रहेगी तुम्हें टेंशन से मर जाऊंगा अपनी दादी समझ कर अच्छे से देख बाल करना संजे एएए एए ए रख रहे चिकल इसे ही खुद के पेर पर फर कुलाडी मारना बोलते हैं क्या अईसा ही लग रहा है मेरी दादी माँ चिकन लेक्स तो नहीं है चिकन हैंड्स है वो सेट का लड़का हमेशा ये मॉल में चार पांच लड़कियों के साथ घिरा रहता है गुरू हमें तो किसी से भी नहीं मिला गीता ये बंधन धर्ती के लिए और ये जार तेरे लिए अरे मैंने गीता को फोन किया है वह आते होगी वह नहीं आएगी मैं मर रहा हूं अरे जीटा के पिला मैं नहीं रह सकता नहीं रह सकता बचाओ तुम लोग मुझे संजवेट गीता पार्ट टू इस हाइट से गिरने के बाद इसका पैड भी नहीं टूटेगा और ये कूट के मरने का ड्रामा कर रहा है अब यह नहीं सब चाहता ना तो चल नीचे उतर वह लड़का नीचे गिरके तो नहीं मरेगा वह मोटी गेडर से जरूर उतर जाएगा मुझे पूरा यकीन है क्यों भाई बचने के लिए अच्छा गीता आई लाव यू ए संजू वो दे गीता आगई क्या मारा लिया, मारा लिया, मारा लिया, मारा लिया, ओ लिया, गीता अगर तुम नहीं मारने की मार जाऊँगा मरो मत, मैं तुमसे लाभ करूछ messages सच में, हाँ प्लीज उतर जाओ मेरी जान गीता वहाँ खड़े रहे बता देखो मुझे में एक weakness है मुझे मंजूर है क्या weakness है बताओ मुझे गीता देखो तुम सुनो daily same same खाना मुझे पसंद नहीं एक दिन इडली, कभी पूरी, कभी कबार पोंगल ऐसी variety चाहिए मुझे ये नो problem ये चेंड सिफ खाने में नहीं और फिर? लव में भी क्या लव में भी? तुम सुनो, तुम मुझे पसंद हो, तुम्हे I love you बोला कल उसे पसंद करूँगी, उसे भी I love you बोलूँगी next इसे पसंद करूँगी, तो इसे भी I love you बोलूँगी ये पसंद आया, तो इसे भी I love you बोलूँगी मुझे भी? हाँ सर मैं गर्प नहीं दूगए, जल्दी से शादी कलनूगा है? वो नहीं संजू, पूरी लाइफ में एक इंसान के साथ नहीं रह सकती ना इस हाइली इंपॉसिबल अरे तेरी तो तेरे पिछे घूंगूंग मेरे जूते घीज गए तेरे पास वटके चकर में में वाइफ ढूना चोड़ दिया तेरे लिए सुसाइट करने जा रहाता मेरे जूते देखो, मुझे इस जूते से खुद को मानना चाहिए तुझी फ़र गीता नहीं है, C फ़र चीटर है, T फ़र टेरर है, T फ़र दफ एवाई तू कौन है, तुझे तो अकेले में देखता हूं का वाग में हटडी कहीं का, मैं तो सरा काम खराब कर दिया, देख लूगा तुझे मैं तांक्यू गुरू गुरू अरे वो लड़की कहां गई, उसने मुझे अभी आई लभी बोला यार, तुम गलत समझ रहे है गुरू, उसने तुम्हे नहीं बोला, बल्के उसने उस लड़के को उधार दिया, तुमने भी सुना न, यहां खड़े सभी लोगों ने सुना उसने क्या कहा, अहां मैंने सु जब दिल की आप ठीक दिया हो जा कर नया खरीड लिया, तुमने लड़कों को इतिया मशीन समझ के रखा है क्या, जब दिल की आपा एटिया में स्वैब की और पैसा निकाल लिया, पिरसे क्या, तुम्हे तो सिर्फ मूँ चलाना आता है, तुम्हे क्या पता है इस मैटर के माता पिता है कॉलेज जाने वाली एक बहन है जिसकी शादी करानी है ये सारी जिम्मदारिया है उस पर लब लब करके खुद की भी लाइफ खराब करेगा और उनकी भी मैंने खुद की कैरेक्टर को गिराखे उसकी लाइफ को बचाया है समझे बिना जाने कुछ भी बोले जा करूंगा देखना मैं भी लाइन में हूँ है कि मैं डॉक्यमेंट्स चेक कर लोंगी आज ये बॉस से मिल लीजिए अच्छा ये फाइल लेकर के जाना हुँ है इसके एक्सपोर्टर्स के मालिक सुमर्शिक्कन ने मुझे यहां पर वेजाया किसे मारना है बोलो है एसपी सूर्य प्रकाश को मैटर क्या है हमारे साब के उपर उसने एक चोटा सा केस किया है उस बात को लेकर एसपी हमारे साब को बहुत परेशान कर रहा है कौन सा केस है हमारे कारखाने में तीन लड़किया काम करती थी वो एक मेने से गायब हैं गायब नहीं तेरे मालि तुम लोग सारे रेकॉर्ड्स अच्छे से बना के रखना नए सिम कार्ट खरीद लेना और तुमको नए नए नमरों से कॉल आएंगे उन सब को रिसीव कर लेना किसी भी कारण से उस नमर से किसी को भी फोन मत करना ओके सर यह मैं किसको दूँ फोन पर बताऊंगा तुम लोग जाओ सूरी हाँ भाई एसपी सूरे प्रकाश का पूरा डीटेल चाहिए हमें लोके भाई गोपी बनो भाई एसपी सूरे प्रकाश ठीक है भाई मनो एक सिमकार करीद और मुझक को पूर खुण को फोन ठीक है भाई नहीं नहीं अगाँ कि मंदिर आने के बार ना मन को बहुत सुकुन लगता है ऐसा कि हो हां मुझे भी इसे ही लग रहा है तेरे ज्रेव में एक पैसा नहीं है स्वाती है लिसन तुम शॉपिंग करने जाओ पार्ट विट में आ जाओंगी मैं ओके बाई ओके बाई ने के लिए चार-चार लड़क कि बसदा ने को बड़ आपके को नए से कि ऊंद आ इस न बज एक पैसे टाइम पर देना गया राजा तूम्हारी अजय का करा तैमें का राही है सिर्च को तेनसे खार, मैं दिवानी ओगात अश्य का करो और दिवानी मैंदीमानी होगा क्या करूं गुरू इनका चहरा देखकर मुझे यही गाना याद आगे होई बात नी भाईया हर कोई मुझे दे कि यही गाना गाता है बाइदवे वो सेट के लड़के को क्यों पीट रहे थे या वो मशीन करहा कै कैसे मशीन पाजरा मशीन मशीन कप्रिट दघगो और दो है वह थै क्या है कि आमने सेट को ब्याज पर पैसे दिये थे वह पैसे वापस कब करेगा उसी भारे में पूछ आश कर रहे हैं आपका ब्याज का बिसनेस है हाँ हमारा बिजनेस बिचनक का कितना इंटरेस्ट है पायर इंट्रेस्ट, हम उनसे थब तक इंट्रेस्स लेते हैं जब तक वो मर ना जाए हम उन्हें ऐसे शौक देते हैं कि आज भरते बरते उनकी जिंदगी खतम हो जाया और असल जो कते हो ही रहे फिरिपी हम उन्हें नहीं छोड़ते अब समझ में आये क्या यह हमारी अथिदी देव भावा, ये लीजे अभेट तु ये क्या लेकर आगया तुम इंतों बोले ते फ्रिज में से थंड़ा लेके आ ना फ्रिज में यह सब से चिल्ड था । अब का आपका अब्रान यहा नहीं है लेकिन चकने में मचन, चिकन और अंडा सब कुछ है अपने पा चला भी पिलेते हैं तेरी तो लड़की के सामने तुने मुझे बेवडा थाबित कर दिया फ्रीज में जितनी बुड़न सब भी निकाल कर बाहर फिक ठीक है छोड़ो गुरू अभी से हम फ्रीज में केवल चाय और कॉफी रखा करेंगे अभी चल सुनो जी अपने गाहों से कुछ लोग आये है आपका इंतजार कर रहे हैं आपका इंतजार कर रहे हैं नमस्ति आ नहीं ने वाले कातिक महिने ने मंदिल की पुजा करने की सोच रहे हैं पहले सब मुद्तु राजन को आगे खड़ा करके मंदिल में पुजा करवाते थे लेकिन आज कल तो आप लोगों ने मंदिल में आना बिलकुल ही छोड़ दिया है आने को तो बहुत दिल करता है लेकिन काम इतना बढ़ गया कि वक्त ही नहीं मिलता आप जैसे गाउं के बड़े लोग अगर आना ही छोड़ देंगे उधर बाहर के लोग मंदिर में आकर के अपना हग जता रहे हैं बेन मालिक कहकर मिलकर उस भेरव को इस गाउं और मंदिर से दूर रखने का फैसला किया है उसके बदले में सत्यराज को नया धर्म रक्षक बनाने का हम सब ने फैसला किया है मैं क्यों चाचा जी सत्यराज ये हमारे परिवार और हमारे गाउं के इस्ज़त का सवाल है इस पद के लिए तुम ही सही वेक्ति हो ठीक है जैसा आप बुले ये सब सुनने के बाद इस बार हम सब गाउ जाकर पूजा खतम होने तक वही रुकेंगे उस एक हजार एकड जमीन को मंदिर के नाम करने की तैयारी कीजिए ठीक है बेहन, अब हम सब सब से नमाज़ देखा है ठीक है चिका, उदर देखो बहुत सही था ना गुलाब, मोगरा, गुढहल, चमेली, लीली, कमल, सब फ्लावर का पुरा मार्केट अपनी ओफिस के तरफ क्यों आ रहे है हाई हाई, चीर कर, आजओ, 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 एक ही चेहर है, सिर्फ एक ही बेटी नाई, नाई, छोड़ो, राजा की तर है? राजा क्यों, मंत्री से काम चला लो हम यहाँ पोस्टर देखने नहीं, पिक्चर देखने है जबड़ा हिलाने वाला मैटर क्या है अरज़न्ट है, 30,000 उदार चाहिए हमें मिल जाएगा, तुम लड़कियों को नहीं देंगे, तो और किसको देंगे, किरवी रखने क्ली क्या राएगी किरवी क्रखने क्ली क्या राएगी अरे चलेगा, ये पिंकिस पिंक कहना, इसे रखके जाओ, हम तीन दी तक इंकु पिंकु डॉंकु खेलते रहेंगे और फिर बाद में से आके लिखे जाना, ओके चलेगा ना तुमें, चलेगा ना A, B, C, नहीं जी, C, मैं राजा क्या आनी के बात करती हूँ, जारे आज़ आनो और पैसा नहीं मिलेगा तुम जा। LGBIE आरे दर बैट जो पिंकिपन आई यह मेरी फ्रेंड अनीता है, जॉब मिला है, सो हमने सोचा इसे ट्रीड ले ले, वो क्या है ना, मन तेन है, कैश नहीं है, ट्रेडिट कार्ड की लिमिट में ग्रॉस हो गई है, सो आपसे 30,000 की उधारी चाहिए, जो प्रॉब्लम, करीम भाई, वैसे 30,000 की ट्रीट, हाँ, हमन इनके अंदर वापस कर देंगे, हाँ, जो प्रॉब्लम, की बाई नहीं प्रॉब्लम, कुछ बोला नहीं, अरे नहीं, 3,000 रुपर, जिर्फ पायर इंट्रेस्ट, सिर्फ कस्टमर्स के लिए, फ्रेंड के लिए नहीं, आप आराम से देना, कोई बात नहीं, थैंक्यू, मैल ए ए ठाओ, आओ, यह कोफि को लिए स्टी बनाता है, अच्छा, पैसे मिले, अलबाई नहीं, जीता, इंट्यू, ए नहीं, जीता, लॉप्र, जीता, आइ पार्या, जीता, जीता, प्रॉप्र, गीता, आप अन्ट्रेस्चा नहीं, ए चंक्र जूए ड़्यादीढ के, पाव ओर्णं कर्णंальном के फिर्णे में आप्रेश लौकषण बार यूल झाल झाल साड़ी कपलू कार के दोर में भस गया था वो एसपी का एक ही सेंटीमेंट है बोले तो उसकी खुद की वाइफ रॉबिन थियेटर में मैटनी शो के लिए दो टिकेट बुक किया है उसको उधरी खत्म कर दो थियेटर में क्या हां उधरी पीछे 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 करो ठोड़ा और ता यह फोन देना हो घ्राइब अच्छी यह तुम्ने जो पैसे दिये हैं वह वापस करने हैं अरे कोई अजन्ड नी तुम अराम से देना मैं फिल्म देखने आया हूं कौन सब है दंगल इफी डों माइंड प्लीज कना जॉइन यू अ एक्चुली फिल्म तो बस शुरू ही होने वाली है चलेगा तुम वहां जाओ मैं वहां पांच कर कॉल करती हूं ओके तो ठीक है मेरे पास चार टिकेट हैं इधर एक सीट खाली होगी उधर एक सीट खाली होगी तुम दोनों दंगल देखो और लेकिन तुम लोग कहा जाओगे हम तेरे बाजू के थीटर में जाएंगे उसमें कौन सी फिल्म लगी है अंधिरी रात में दिया तेरे हाथ में अबे वो तो हाँ बोल एस पी निकल रहा है भाई ठीक है तूभी निकल एस पी घर से निकल गया है सब लड़कों को अलट रहने को बोल ठीक है भाई दो जनको गाड़ी के पीछे भेच ठीक है भाई और दो लोगों को कार पार्किंग के नजदीग कोई लोकल लड़का तो नहीं है ना नहीं भाई कुछ भी हो जाए अपने लड़कों को पता नहीं चलना चाहिए कि मनने वाला एस पी है अगर थोड़ा भी करबड़ हुआ ना तो बहुत बड़े प्रॉब्लम में फस जाए है वो कहां हो तुम मैं पार्किंग लॉट में हूँ आई कांट कम तो दिस सिनिमा क्यों एस सम्थिंग रिली रॉंग तुम जल्दी से बाहर आशा है क्या हम लेट होगे लोगी तुम में पार्त आयुझे एएएएएएएएएएएएए क्यािएए EFG. नि хоч दोतने हुआ Sisain में अरमार स्ञीन में लोगा सुम्सेडरेशना फ़्र्म आण्रदी सुम्सेडरेशिग जोर्ड जोरदे दे vaig जोरदे जोरदे जोर NO!!! कर दो मेडम आप ठीक है स्कानी लिपर चेक कर लिए चिंद्या की कोई बात में हलो सर ठीक है अब आप कैसे हैं या मैं ठीक हूँ इंवेस्टिकेशन स्टार्ट कर दिया सर आपके उपर हमला करने वाला कोई भी यहां कर नहीं था सब आउटसाइडर्स से देख लिया न तुमारे पती की ड्यूटी कितनी खतरनाक है कल तक इसके बारे में तुम्हें कुछ पता नहीं था लेकिन आज तुमने अपनी आँखों से देख लिया सुनिये जी जिसने हमारी जान बचाई है उस महान को मैं एक बार देखना चाहती हूँ अच्छा किधार है वो लड़का आपको हॉस्पिटल में भी उसी ने एड्मिट किया सर मुझे नहीं पता वो कहा है सुनो भई उसने अपनी जान दाओं पर लगा के हम दोनों को बचाया उसका पता नहीं लगा सके आप लोग पूरे हॉस्पिटल में सीसी डीवी कैमरा है फूटेज चेक कर वा लेता हूँ सर सुनो अल्रेड़ी वो लोग प्रोफेशनल किलर से ऐसा तुमने बताया आज वो लोग मुझे मारने आये थे कल को उस लड़के को भी तक्लिफ दे सकते हैं जिस्ट लीव ही मलोन ओके सर ओके अए बगवान देख लिया ना ये है हमारी जिम्ट थोड़ा रहे उसे पूछोड़ा तुम लोगों ने पबलिक प्लेस में पुलिस के उपर अटैक करते वक सब देख रहे थे वो इस सीन के अंदर कैसे आया कौन है वो वैस्टी और इसका क्या संबंद है पता नहीं भाई पॉमान पबलिक है या फिर इसको बोच करने वाला अंदर कवर एजेंट है या फिर मेरा आपोसिट गाइंग है इंवारी करो ठीक है भाई निकल जाओ पिक्चर में सब बैट्जीन को कट कर दिया सोस है उसी में तो मजा था क्या करी माला क्या कर रहा है चिका इस अब सब्सजियों का नाम इंग्लिश में क्या बोलते है रे वहीं सोच रहा हूं ईह नहीं जानता तो जो जानते हैं उनसे पोछ कर जानो अइसा क्या ऊके कदडू को क्या बोलते हैं पमकिन आलू को जुनकिन पोटाइटो सेजन ट्रम स्टिक बेंडे लेडिस फिंगर आमला जैन सी जैन जैंस फिंगर भेंडे बेंडिक और लेडिस फिंगर बोलते हैं क्योंकि ये लड़की के उंगली जैसा नाजुक है, ओके, बोल वाले आमला को जैन्ट सिंगर कैसे बोल सकते हैं चिका? नाशने वाले को नाशना आता है, गाने वाले को गाना आता है तुमको अइसा क्या, तो ठीक है, कच्चे के लोगों क्या बोलते हैं, है, मैं काशिनात का बहुत बड़ा भग, तुम मेरे साथ डबल मीनिंग में बात मत किया कर, मिर्जी को क्या बोलते हैं, पता है, पता नहीं, अगर तु और जादा बात करेगा, तुम्हें तरे मूह में डूस एई, राजा आया है, हाई, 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 राजा, हाई, सौरी उस दिन मैं तुम्हारे पैसे वापस नहीं कर पाई, सो इसके लिए बुलाया है, अरे कोई बात नहीं, आओ बैठो, कॉफी पीते, राजा, आओ तुम यहाँ बैठो, अरे बैठना या नॉंसेंस या जीफ और गीता जी, आपको एलफ और लव से अलर्जी है क्या? लड़कों के फिल्मी डायलोग माने पर पटने वाली सेंसलेस गॉल नहीं हुम है लाइफ में क्लारिटी और पक्का प्राक्टिकल सोचने वाली हुम है इधर कोई लड़का सड़नली तुम्हारे पास आके, अगर I love you बोले, तो तुम क्या बोलोगी? चपल से मारोगी? अगर कोई लोफर को चपल से मारोगी, तो ओके, अगर राजा जैसा जेंटलमेन बंदा I love you बोले तो? राजा क्या? मार्केट में व्याज का धंडा करने वाले राजा के साथ मेरे जैसे हाइपाइ लड़की ने फ्रेंचिप की यही बहुत जादा है और उसमें भी प्यार Anyways, according to me, अगर प्यार किया, तो उसमें एथिक्स देखो, मॉरालिटी देखो, ज्यादा से ज्यादा स्टैटिस मैच हो रहा है के लिए देखो, सही हो न, राजा? चीगा, राजा, चल अगरो, मेडम, इंग्लिश में बात करने से कोई हाई-फाई नहीं बन जाता, इस्टेटस कुछ मीठी-मीठी बाते करने से नहीं, दिल के अंदर होना चाहिए, किस से पूछा तुमने इस्टेटस, क्या तुम जानती हो उसका इस्टेटस क्या है, बोलो, क्या जानती हो गीता, यह तुमने ऐसा क्यों बोल दिया उसे? वो, पालने के लिए हाई-ब्रेड कुट्ता चाहिए, लव करने के लिए हाई-फाई लड़का चाहिए, इंसान को जिंदगी बसाना है, तो सिर्फ पैसा कमा के रखना है, इन सब को, चीका, इन सब को सही वक्त पर यूज कर लेने चाहिए थे, लेकिन मैं चुप था, मुझे उस बारे में कोई बात नहीं करनी, कुछ लड़कियों को, ओरिजिनल क्या है, सेकेंड हेंड क्या है, समझ में नहीं आता, उन्हें सिर्फ इधर उधर घुमाने के लिए, शॉपिंग कराने के लिए, फ्रेंड के नाम पे बकरा चाहिए, शादी होने के बार फॉरन जाके सैटल होने के लिए बैंक ब intense रखने वाला पति चाहिए, उसने अपने राजा के स्टेटर्स का बारे में बात की है, उसका स्टेटर्स जाने की टो शॉक हो जाएगगी वह, etwas क्या बूल रहा चिका? अपना राजा कौन है उसका background पता है क्या उसको राज group of industries का owner है अपना राजा उसका घर घर नहीं है राज महल है राजा की बुवा की बेटी लवन्या की शादी फिक्स होई थी शादी के चार दिन पहले राजा की घर में लड़के की तरफ से पार्टी का इंतिजाम हुआ था क्या भाई दारू बारू कुछ नहीं है क्या अरे चुपकर यार मा यहां पर कुछ नहीं हलो कहा पर हो तुम सुनो मुझे तुम से कुछ बात करनी है अरे पर तुम हो कहा पर घर के अंदर ही हो राजा जल्दी आओ ना ठीक है मैं अभी आता हूँ लावन्या राजा कहा हो तुम राजा मैं यहां हूँ तुमने मुझे यहां पर क्यों बुलाया क्या बाध है बोलो राँ चायता है क्या कर रही हो तो तुम्हारा दिमाग खेल वो गया है राज ये शादी पसंद नहीं नहीं घ् ALMe सब सबस्क्राइब करें कि व्युद्ध तुम्से ही करोंगी ड है सब फ्रसाय क्रें पेशिय क्या कर रहे हो तुम केर रहा है पूछे पूछे लड़के ने कैसा घटिया काम किया है अपनी सगी बुआ की लड़की के साथ इतनी घटिया हरकत किया है इसको तो इसी वक्त घर से मार कर निकाल देना चाहिए अरे क्या हुआ क्यों इस तरह चला रहे हो शांत हो जाएए पहले मामली का पता तो करो क्या पता करना है मेरी आखों के सामने मेरी लड़की की सारी खीच रहा था इसमें सब के सामने मेरी बेटी की बेज़दी कर दी अब मेरी बेटी समाज में किसी को मुझ दिखाने के लाक आगे पीछे सोचे बिना मैं बात नहीं करता ऐसे घटिया लोग इस घर में मुझे पता होता तो मैं उसे कदम नहीं रखने देता कौन रे कौन पक्वास कर रहा है इसके बाप के मरने के बाद इस कमीने को जमीन का एक हिस्सा देकर घर से भगा देना चाहिए था अज तक इस घर की मालकिन भावी हैं ये बात ध्यान में रहे वोई घर की मालकिन है इसलिए एतने दिन चुप रहा हमें यहां बुला कर हमारी इजट के साथ खिलवाण किया पहां गया तुमारा सवभिमान कहा गई तुमारी इजट हरे मामा आओ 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 जी आओ तुमारे लड़के ने कैसी घिनावनी हरकत किये तुम ही पूछो इससे क्या किया तुने क्या किया तुने भाभी तुमारे मारने से इसने जो गल्ती की है क्या वो फिक हो जाएगी तुछ भी क्या आप चुप रहोगे क्या यह क्या यह क्या किया तुने मैं तुम्हें अपना पेटा समझती थी ना रिष्टा करने आए लोगों के सामने मेरे इज़त निकाल दी क्या किया इससे क्या आप क्यूं आशू बहार रही हो यह मेरी होने वाली बहू है ऐसा नीच इंसान मेरी बहू के साथ गलस सो लुक तो क्या में आपना हूँगा नहीं एक मिनिट इस घर में कोई नीच नहीं है कि सबके सामने तुने मेरा सर जुका दिया ना जा बाहर जा बाहर अगर तुक अभी लोटकर मेरे सामने आया तो मेरा मरा हुआ ही चेहरा देखेगा निकाल जाओ यहां से अगर तब राजा सच बोल देता तो लवन्या का जीवन नस्ट हो जाता सारी सच्चाई अपने दिल में दबाकर वो अपने घर और अपनों को छोड़कर दूर आ गया उसके घर में काम करने वाला मैं बेना मेरा स्टेटस देखे ही उसने मुझसे दोस्ती कि मुझे अपने साथ रखा ऐसा है अपना राजा इसलिए वो जब घर छोड़ कर आया मैं भी आ गया और वो लव करने के लिए उसका स्टेटस पूछ रही है अपने राजा का स्टेटस क्या है पूरे स्टेट को पता है करीम अला चल उसके घर चलके उसके पूरे खांदान को सबक सिखाते हैं तु गाड़ी रेड़ी कर मैं जाके तलवार लेके आता ओमानो कि थीक भाई कोछ पता एला थिएटर आया हूं भाई बैड़ो कलिया ठीटर में जब्सक्राइवा था वो लौड का कौन है वो पता ने पर वह वाईट जीप में आया था वाईट जीप में आया है सब पता चला आजू बाजू मैं पूछ के देख आ भाई पूछता हूँ बैड रहे स्वाथी चलो राजा राजा उठो गीता इतनी रात में तुम्हें आणटी तुम लोग जाके जल्दी से राजा को भुला के लाओ जाओ उसके ममी पापा को अभी तक नहीं पता राजा प्लीज हेल्प करो प्लीज प्लीज चलो ए यूट जीप की चाबीडे सुनो वाटसप पे फोटो भीज़ूगा और सारे आदमें को भीज़ दो जल्दी कोई इंफोर्मेशन मिले तुरंत मुझे फोन करना ओके ओके यड़कों को बोलो कि रिल्वेस्टेशन पे चेक करें वाटसपर मेरे फोटो भीजा है सब चुकाप की तेखो बस्टेंड में चेक करने को बोलो ट्रावेट बसको मल चाने देना सब को चेक करो कोई भी जगे पच्छी नी चाहिए हर जगे ढूड़ों को यहां पर नहीं भाई यहां पर चेक करोगे तो पर जगे पर नहीं है अद्गल राजा वाटसप पर लड़की का तुना फोटो भी जाय है वो इधरी है कहाँ पर चैंगरी रेल्वेस्टेशन पर जात्रा कैंगरी रेल्वेस्टेशन पर पर चैंगरी रेल्वेस्टेशन पर चैंगरी राजा तो इसमें इंटर्फेयर मत कर यह मेरा पर्सनल मामला है क्या पर्सनल मामला है रे प्यार में मुश्किल आगी तो उसका सामना करना चाहिए जर्पोग की तरह भागना नहीं चाहिए कितना भी मनाने के बाद मेरे खरवाले नहीं मारत मैं क्या करूँ तो क्या करेंगे वो बेटा बुलकतरी शादी करवा देंगे उन्होंने पाल पूसकर तुझे बड़ा किया है उनकी भी कोई मजबूरी होगी इसमें तो और रियक्ट क्यों कर रहा है प्लीज राजा छोड कि अपने बच्चों पर बहुत भरोसा करते हैं उनके भरोसे को मत तोड़ो अगर भरोसा टूट गया तो वो भी तुमको दर्वाजे के अंदर बंद करके जाएंगे कि पर तुम उनके प्यार को समझ नहीं रहे हो राजा मैं इसे अपनी जान से ज्यादा चाहता हूँ कि पूरी हिस्ट्री देख ले बिना घर वालों की मर्जी के कभी भी प्यार काम्याब नहीं होता तुम दुनों आज भाग जाओगे लेकिन उसके बाद तुम्हारे माबाप पर क्या खुज़र कि कभी इसके बारे में तुमने सोचा भी है जब तक माबाप साथ में हैं उनकी वैल्यू समझ में नहीं आती है उनके ना रहने पर समझ में आती है इतनी बड़ी भूल मत करों करको अपने प्यार के लिए तुम एक साल přिज़ार कर सकते हो ना उसी्धर अपने पैरेंट्स के लिए तुम एक साल इंतिजार नहीं कर सकते है को देखो प्यार करना गलत नहीं है लोगत करता अन्वर मेरी बासमज में आ रही है चैत्रा तुम्हारे माबाब को मनाने की जिम्मेदारी मेरी है सुरी राजा इसके लिए तो मैं जीवन भर इंतजार कर सकता हूँ कि भाई दीदी राजा तुम्हें अपने माबाप बहुत पसंद है क्या कि क्या वो तुम्हारे साथ में हैं ते है कि अग्यू राजा गेता चैत्रा मिली क्या मिलकर इमाम तो फिर इतना चेहरा उत्रा हुआ क्यों है बहुत बढ़ी गल्ती कर दी तुने क्या कि आई इसने अंटी वो राजा है ना इसे बहुत पसंद करता था लेकिन ये है कि उसे जाने बिना इसने उस बिचारे का दिल दुखा दिया मगर इतना सब कुछ होने के बाद भी उसने कुछ नहीं कहा हमारे बुलाने पर आधी रात में आकर उसने हमारी मदद की देख गीता स्टेटरस दिखाने वाले तुझे बहुत मिलेंगे लेकिन माबाप की इज़द करने वाला करोडों में एक ही होगा ऐसे आदमी को मिस करो होगी तो इस दुन्या में तुम्हारे जिसा बेवकुफ कोई नहीं देख गीता तुम अभी उसको बोलती हो नहीं तो मैं वेटिंग में खड़ी हूँ वैसे भी मेरा कोई लवर नहीं तो मैं उस पर ट्राए मारती हूँ है I love him I'm so happy क्या हुआ हुआ हमें तामार मिल गया इसी कॉंग्रेचुलेक्शन शादी का हॉल बुक करें मैसूर में अफ्रीका से लाया गया बाग का नेल पॉलिश करने गया था करने वाले कोई भगा लिया तो पकड़ने बुलाएंगे तो फिर मुठा के पीछे-पीछे भागेगा क्या करने के बाद तुम्हें पशुदार बनाकर रखेगी करेगा न राजा करने लिके एंदा अ pengenल पर गयुग्ला हुआ जली लेक्या पनी डाल पनी डाल जिका क्या ओवा तुझे अट लिके आ तो नों में तो आज पोला तेने होश माझा जाएगा राजा कब पाया हां सहतर के सिय है तुम अकेले की हो गाहे मुझे भी बुला तो मैं भी याता था ना गीता तो अच्छी है ना? मैं जिम जाकर आता हूँ थोड़ा वर कॉल्ट करके आता हूँ तेरे में शरब नाम की कोई चीज नहीं है तो एए कॉन है किसने का मुझे शरब नहीं आती है मैंने बोला क्या हो गुरू में तुमारी आवास नहीं पहचानता क्या अगर किसी में इम्मात हो तो मेरे सामने आकर दिखा रहे जो राजग्रूपाफ कंपनीज मैंजर विज ए राजा के साथ घूमने वाला फाल तु आदमी वो तु ही है क्या? तू अभी महा है क्या? अच्छा तू अभी है है क्या? अभी वही वाई टाई वही बंधन वही शकर वही पेंट वही पेंट के अंटर मेर भी है तेख़ेगा देखेगा देखेगा निकाल देखेगा के सामने गोस कार्ट चकना बेचने वाला टाईप हैंदा आई हमें यह गोस कार्ट को गारी के सथ है ओर है विजय भाई कैसे है अप मैं ठीक हूं तुम कैसे हो बेटा मैं भी अच्छा उँ । चा चा छी ने रा तूमको रेजिस्ट्री ऑफिस बुलाया है ठीक है, मैं आजाओ हेलो, हेलो राजा, है राणी, हे करिमला, मैं हूँ गीता, सॉरी, राजा के दिर है, वो क्या है कि फोनी दोरी छोड़ कर रेजिस्ट्रेशन ओफिस गाए है वो, ठीक है, मैं उधर चली जाती हूँ सत्य राज, कैसे हो, दस में मैं बुलाता हूँ तुमको, ठीक है, भाई, मेरी और लावण्य की साइन जरूरी है क्या, और कितना वक्त लगेगा, दीदी, आप कार में ही बैटो, तैयार होते ही मैं खुद बुलाता हूँ, लावण्या, पिता जी, भाई, अकेले खड़े हैं बहाँ, उनको भी बुला लो ना, नहीं अभी रहने दो बेटी, एटलीस, मुझे उनके साथ जाके बात करने की इसाज़त दो, नहीं बेटा, बेकार में रामान की काहानी को दवराओ मत, भाई को ऐसा देखने पर मुझे बहुत तकलि हो रही है, यह दर क्यों आई, सुनिया मलिक, आप लोग आये, आते हैं, बेटा विराज, तुम भी आओ, हलो, यहां किसलिए आई हो, राजा को मिलने के लिए, नहीं मिल सकती, उसकी मा इदर आई है, मा आई है, हाँ, उदर बी-म-डे-वलू कार से बाहर आ रही है न, वही है, अंजना देवी जी, अपने राज की मा, राज ग्रूप अफ कंपनीज है न, उसकी ओनर, आज किसके लिए आई है, पता है, पंदरा करोड की प्रॉपर्टी को मंदिर के नाम दान में देने के लिए, रजिस्टेशन करने के लिए गर के सारे लोग आए हैं, और हमारा र Mr. Viraj Mr. Viraj 10-12,000 À कि प्रॉपर्टी मेरे हाथ से निकल जाए ऐसा मौल खड़ा ख़र दिया उस पंडित में कहा है वो बुड़ा ए भैरव मंदिर के अंतर चपल बेहन कर क्यों आ रहे हो जाओ छोड़कर जाने वाले बंजारे लोग का बुला के सबको अपने सर पर चड़ा रहा है तू यहां किसी को भी लेकर आजाओ इन यहां कर आजाओ मैं ही हूँ इसके अन्याई को रोपने वाला क्या कोई नहीं है यहां पर दसाजार है रख ले हाई राजा हाई यह बैलेंस है तू रख ले ठीक है बादों मिलते हैं कैसे हो मैं अच्छा हूं राजा मेरे जिन्दी के बरबाद होने से बचा कर प्यार क्या होता है इसका मतलब तुमने बताया मुझे तुमसे एक बात करनी थी हाँ बोलो गीता है ना तुमसे बहुत प्यार करती राजा ऐसा क्या यहीं सब बताने के लिए वो आज रजिस्टर आफिस गई थी तुम कौन हो तुम्हारा स्टेडर्स क्या है यह उसे मालूम पड़ा उसे गिल्टी फिलुआ और इसी वज़े से वो वहाँ से वापिस चली गई उस में उसे कसम लिए कि यह बात में किसी को ना बताऊं फिर भी मैंने तुम्हे यह बता दिया वो तुम्हे बहुत प्संद कर दी राजा इसे प्रपोस करने के लिए तीन साल लग गय इसलिए मैंने हिम्मत जुटा कर खुद प्रपोस कर दिया हमारा लव मैरिज वा है वाई हलो लेट मत करना बाई मुश्किल से कमाया हुआ पैसा और चाहने वाले लड़के को कभी भी हाज से निकलने मत दिना आसमान के तारे खुद जमीन पर उतर कर आए है ऐसी लग रहा है यह ले लो बेटी तुद खुद खोल कर देख लो किस ने दिया माजी आपको यह एक खुब सुरत लड़का राज कुमार ने दिया बेटी वहां उससे देखो मेरे पास बहुत जमीन जायदाद है पर उससे बेकीमती मेरे लिए सिर्फ एक और अवरत है मेरी मां और उस मां की कसम खाते कहता में कि मैं जब तक जिंदा रहूंगा मेरा दिल से तुम से प्यार करेगा किसम आच डिया डिया बेड़काइब आज़ कि यूजब तक कि वी तुम से बाज मेरी में बनाल जोडिको यह राजा आम कि ए राजा हाट वेटल अग्वावर्ण आज़ इन वटलिया बनाल वी करेवाण मां इस फिम्मों में आप अग्वाराँ अंकल, शॉप शॉप लग रहा है, हाडवेर पेरा ठालू रोक, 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 गाड़ी रो, पिछे ले उस दिन जब थेटर में इंक्वाइरी किया था, उसने बोला था कि वाइट जीप में आया था ना? हाँ भाई ये मनो, वो अंदर बुलू कलर का चेक शट पहना है न, वही है तेरा एरिया कौन सा है, नाम क्या है, क्या कभी भी इस बार में आ जाता है, बार वाला तेरे को कुछ बोलता नहीं एरिया चान कर तू मेरा क्या उखाड लेगा रहे तेरी तो हाँ हेई, और कान इसके साथ? हलो, पुलिस टेशन, यहाँ बार में कुछ गुंड़ी लफड़ा कर रहे हैं भाई अपना लड़का इंक्वाईरी के लिए गया था, उसको कुत्ते की तरा धो डाला भाई? भाई भाई बार वाले ने पुलिस को फोन कर दी है, अगर हम लोग रुके तो बहुत प्रॉबलम हो जाएगी सुनी, दस सालों के बाद आप गाउं जा रहे हैं, राजा को भी साथ मिले कर जाएए ना? उसकी मा राजी नहीं होगी इस घर का वारिस है वो, कुल देवता की पूजा में वो नहीं रहेगा, तो कैसे चलेगा? ठीक है, कोई अच्छा समय देखके मैं उनसे बात करने की कोशिश करता हूँ नमस्ते माकेम का, शोभा, बच्ची के लिए थोड़ा दूद लेकर आओ ही क्या? ठीक है आओ लावण्या, कैसी हो? बुआ, मैं अपने बच्चे के कसम खा कर कहती हूँ, राजा ने मेरे साथ गलत कुछ नहीं किया मेरी वज़े से राजा को घर चोड़के जाना पड़ा, उस दिन की गलती के वज़े से राजा अब तक वो सजा भुगत रहा है यह सब मेरी वज़े से हुआ, मुझे माप कर दो, वोआ ए, कल रात को जिन लोगों ने लपड़ा किया थो कौन है? मुझे पक्का पता है कि यहां का रेगुलर कस्मर है, वो कौन है, कहां रहता है, करेक्ट इनफॉर्मेशन दे बाजार के लड़के लोग से, बाजार के लड़के लोग? बोलो तोरी भाई, पता लग गया है, वो बाजार का ही छोकुदा है चोड़ना मत, चोड़ना मत, जानता मार दो ठीक है भाई, चलो रे नमस्कार, नमस्ते ये किस लिए भाई साइए ये सब आपके सौगत के लिए सुनिये सत्यराज भाई अब आप ही को इस मंदिर का धर्मरक्षक बनकर रहना है ऐसा हम सब ने मिलकर निरने लिया सबी को मेरा नमस्कार इस रेजिस्टर में साइन कर देंगे तो हमारे मंदिर के सारे रीती रिवाज पूरे हो जाएंगे आप सबी को मेरा नमस्कार अधिकार हात में आया तो तुम जो चाहे बगे जाओगे किया वे अभी वेवकुर समझ रखा है वेवकुर समझ रखा है वेवकुर समझ रखा है वेवकुर को है अरे छोड़ो अधिक आदमी है वो पैसे उसकी इज़त नहीं उतारने का चलो उस दिन मंदिर में सब के सामने उसने मुझे चपल से मारा काटे को काटे से ही निकालना चाहिए इतने समय से अपनी गुंडा गर्दी से हम सब को डरा रहा है हम भी अगर उन गुंडों से लड़ेंगे तो उनमें और हम में क्या फर्क रहेगा हमें पुलिस कंप्लेंट करनी चाहिए ऐसे गुंडे लोगों के लिए पुलिस टिशन में जाकर कंप्लेंट लिखाने का कोई फाइदा नहीं जड़ से उखाड़ना चाहिए राज जी का पालन करने वाला राजा वनवास गया ये जानने के बाद गली का पुत्ता भी पूछी लाकर सीना तानकर घूम रहा है और ये लोगणी लोग भी राजवंशी होने का रोब जदा रहे आज अगर हमारा राजा रहता तो किसी को हमारे घर के चोकण मैने की हिम्मत नहीं होती अगर भाई यहां रहता तो चट्मी के जैसे ही सब को पीज डालता इनकी गुंडा गर्दी निकल जाती इन लोगों की हिमत नहीं होती, अगर मेरा भाई यहां पे होता, मा, भाई को है, उसे बुलाओ यहां एक भर मोदे तो समझ में नहीं आता है, बदमाश कितनी बदमाश करते हैं, मारोंगी तुझे, करेगा चोरी, करेगा तू, बोल, हाँ, अरे मा, गल्ती उसकी है कि नहीं पहले पता तो करो, हलो, हलो, मा, मा, जल्दी राजमहल आ, जल्दी राजमहल आ, आता हूं, मा, हलो, मा, जल्दी राजमहल आ, जल्दी रड़के लोगों को ले गया, अभी आ रहा हूं, तुझे क्या मैं मिताब बच्चन देख रहा हूं, हम, इसका कहा कहले राकेगी, जर्फ ज्योजख राकेगी, ड्योजख राकेगी, चर्ब। हुआ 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 है कि मेरे चाचा पर किसने हाथ उठाया कि बोलो तेरे चाचा के उपर हाथ उठाने वाले का हाथ तोड़ दे मैं तेरी मा बोल रही हुआ हुआ है उसका हाथ तोड़ दाल मैं मैं झाले का उन्यच अन्यचे वाले के बोलो तोड़ दीका फाले नगसे हाथ तोड़ देरी प्रोड़ पर किसने हाथ और रही है उसका है उसका के दूब दोड़ दोड़ बावड़ यह जए एपने तू शाजेत तू परोडने शाज़िक वुड़र की पार्चाना भी वुड़र का वुड़र को अज़र भार्चाना तूरै जाएको नहएक Oo अज़र भार्चाना। भाई, पापको इसनी मारता, चोना मार दिसको! पाई, अाँ अाँ, अाँ! Eh, हाँ! झाँ! अाँ, अाँ!! क्रतुम हाँ ए्याँ लग्याँ क्रतुम खर्ण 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 हग! कि अपसे नहां पुट साय वहां कि अपसे में वांकि यह नहां कि अपसे यह जहां कि अपसे और भाज रहां कि यह नहां ख॥एफफफ आक स्राओicular लॎइभ। latte क्वकक लौ critics क्यों चिले एक शर्ट फाड़ने की वज़े से तेरा ये हाल है इसके आगे कोई हरकत की तो तेरी सारी इज़त मिट्टी में मिला दूँगी इज़त खोना गवरव नहीं है बलकि बेज़ती है इज़त को संभाल कर रखना ही अपना गवरव है याद रख कई लाखों लोग हमारे आगे हाथ जोड़कर सन्मान करते हैं हम लोगों की कितनी ताकत है क्या इतिहास है ये समझ लोग ये याद रखना हमारे सामने खड़े होने के लिए तुम्हारी अवकात नहीं हमारा सामना करने के लिए भी तुम्हारी हैसियत होनी चाहिए तो अगर शेर चुप है तो उसके पास आने की जरा भी कोशिश मत करना डर डर रहना चाहिए यह जो तेरे सामने है वो मेरा बेटा है राज विराज उस दिन थेटर में एसपी को बचाने वाला यही तो भाई आज इसने आपकी जो इज़त का फालूदा किया है भाई वो कोई मामूली आदमी नहीं है क्या दिख रहे है पी ले राजा आज जो तुने किया उस सेजगर की जद मान मरियादा गौरव सब बच गया अब हमें छोड़ के कहीं नहीं जाना यहीं रहना मैं जा रहा हूँ ज़ाँ ज़ो ना बाई मुझे छोड़के मुच्छा बिटा इन साल से तुम हमसे दूर रहा मैंने क्या-क्या नहीं सहा उन दुखों को मैं ही जानती हूँ अगर तुम यहां से चले जाओगे मैं सहें नहीं कर पाऊंगी तुम ने जो गलती नहीं कि उसकी मैने तुम्हें सजादी मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो बेटा तुम इसके चिराग हो तुम नहीं रहोंगे तो अंदिरा हो जाएगा हमारे साथ ही रहो राजा मैं नहीं जाओगा तुम्हारे साथ रहूग रुख जाएए बेहन हम सब के बुलाने पर आप लोग यहां पर आए और आपके मुश्किलों के वक्त हम लोग आपके लिए कुछ नहीं कर पाए तो इसमें भगवान की क्या गलती है बेहन? मैं रजिस्ट्री पेपर में सत्यराज जी के साइन लेने आपके नहीं चाचा जी क्यूं सत्यराज? मेरा भाए मुतुराज इस पूरे वन्ष का गौरव था और पूरा इलाका उनको मानता था और आज वो छवी राजा में दिखती है इस वन्ष का सच्चा वारिस है वो धर्म की रक्षा के लिए राजा ही सही है उस भैरव की हड्डियों को तोड़ कर हमारे मान सम्मान को इसने और भी मुचा कर दिया है प्यार का प्रतीक भुराई को खतम करने की वीर्ता आप दोनों हमारे मंदिर के धर्मरक्षक बन जाये तो हमारे लिए इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो से रुकिये शेर जब सिंगहासन पर बैठ जाता है तो कोई भी कुत्ता बिल्ल्यू से आख नहीं दिखा सकता हमारा राजा हमारे साथ रहेगा तो वो खुद ही एक सेना के बराबर है आपकी खौईशों का पूरा करने मेरा बेटा धर्मरक्षक बनेगा रुको फिर देर किस बात की रेजिस्ट्री पेपर में साइन कर दीजिए पुजारी जी इतनी दिनों से चल रही संस्कृति को हमारे लिए बिल्कुल मत बदलना भगवान के मामले में फैसला बदलने वाले हम कुछ भी नहीं आप एक अच्छा सा मुहुर्त देखिए भगवान के सानिद्ध्य में सभी कारियों को होने दो ठीक है वे हैं कि आने वाले राम नाव में में करेंगे चलीगा ठीक है पुजारी जी इसा नहीं लग रहा हां लेकिन एक छोटा सा चेंज है रहे क्या है शिंगासन हाथी के ऊपर रहता इदर सिंगासन के ऊपर हाथि है चलो चंट क्ल्सख लाइए कंड़क्टर को रणिंग कर ने लड़के जैसे तहुं अमें टिकेट देने आ रहो तुम्हारे टिकेट गढ़िया क्या होगा अमें तुम्हारे गर और्रस भी नहीं तुम दोनों का काट करना पूरे गाउं को खिला सकता हूं बेवकूप हाफ टिकेट बोलता है तुझे मच्चर की तरह मसल दूँगा अगर करीमाला बोले का तो तुरी घटिया घड़ी कर दूँगा ठीक से बात करो इजट से बात नहीं कर सकते नीचे वाले आराम से बैठ कर पिक्चर देखते हुआ रहे हैं और हम यहां ऊपर बैठकर अपनी जान घत्रे में डाल कर हाप टिकेटे में तुझे क्या मतलब टिकेट लेता है या उठा कर फेंग दूँ तरी तरी हिम्मत अब तु ऐसे पूछेगा मैं कौन हूं आजा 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 मैं पताया क्या पताया बचारी के लिए बोला तो कड़ा कि कमेंट मारा हैं अकर नीचे उत्रों का तो जा रहा बे चिका सामने से बस आ रही है तु चिंता मत कर आखे बन कर गए जहनुमान बोलकर कूट जा जम्प तो मार दूंगा लेकिन कहीं थोड़ा आगे पीचे हो गया तो मैं बाप नहीं बन पाऊंगा उसके लिए क्यों डर रहा है उसके लिए मैं हूँ नहीं है कमीले तेरी तो ए चिका चिका बस आ गई कूट खूट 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 जोफूर चोट बच्चे अब में यहां लटका हूं नहीं तो तुझे देख लेता तेरी आपकी जात का बैदा मारू तेरे पूरे शहीर में कीड़े पढ़ेंगे आथू क्या वे सुन उस पेड़ से टककर तू ऐसे ही नहीं रह सकता सामने से कोई तो महियत आ रही है इतका इस पर नाटक मत करी हो खूद जा बबस टैंड केटर रुखता हूं इस लिए मैं मरने का नाटक कर रहा हूं तुझे तुम नहीं माड़ा लूगा वो सब बेचारे इतनी तकलीफ में फूट फूट कर रो रहे हैं और तुम मरने का नाटक कर रहा है अरे बेटा उनके आशुम में ट्यार पी जादा है नाटक कर रहे हैं वो लोग चाहो तो अगल बगल जाकर देख लो ऐसा क्या चारे कराम के बाद तुम ही रख लो पांच एकर केले के बाग मैं रख लेता हूं आप रख लेना अरे तेरी तो पत्तर चल गया ना यह सब इसली नाटक कर रहे हैं देख बेटा मेरा सब कुछ देरे नाम कर देता हूं कुछ भी करके मुझे बचाले बेटा एक मिट रूप जा रहा है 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 अधिक है हम दोनों ऐसे मिलके रहेंगे तो दिल्टकी बड़ी अच्छी से कुछ रेगी हमारे आने के पहले घर साफ कर देगा बोलके हमारे आने के बाद इतना लेट आ रहा है किदर क्या था वह क्या है नहीं समझोगे दो-दो मोबाइल और दो-दो घर रखने वालों की यही समस्या होती है नंबर ही भूल जाते हैं और इल्जाम दूसरे पर लगाते हैं अब कैसे सवाल कर रहें देखो चलो निकल नहीं से निकलो जल तो मंदर जाओ तेरी तो इतनी स्पीड में चला रहा और ऊपर से अचानक से ब्रेक भी लगा रहा है कहीं में मर जाता तो तेरी ज्वास्का अब तो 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 इसका आरसी बुक मेरे नाम पर है उस गाड़ी का फर्स ड्राइब मैं नहीं लिया था बैटिंग करने के लिए कौन पहले फिल्ड में उतरता है यह इंपॉर्टन नहीं है इसकोर कौन करता है यह इंपॉर्टेंट है मैं नाब दी मैट महीं हूरे तुझे बैट पकंड़े की बितमीज है क्या कर रहा है अरे तुछ कौन है अरे उठाके फेक उगानत कहीं कर नहीं है क्या अरे ऐसा कुछ नहीं है मैं खुद तुम्हें फोन करने वाला था कितने दिन हो गए तुमको देखे हुए मेरा दिल और दिमाग दोनों डिस्टप हो गया है आई मिस्यो सो माच जानो तुम फिक्र मत करो जितना जल्दी हो सके मैं तुम्हारे पास आ जाओंगा हां नाई मैं और इंतजार नहीं कर सकती मैं अल्रड़ी तुम्हारे पास आ रही है क्या का मताग मत करो है अम सीरिस कहा पर देखो मैं पांच किलोमेटर होगा बस इतना ही आ गई है जिता मेरी बार सुनो तुम यहां पर हो वही रुको मैं खुद आ रहा हूं ए राजा बाइक पर जाएंगे तो कोई नहीं देखे था बाइक कुछ नहीं बिल्कुल एक जालो चलो बाइक पर कोई भी हमें देख लेगा अरे बॉर्फ्रेंट्स गर्फ्रेंट्स को कार से जादा बाइक में ले जाना पसंद करते हैं पता है तुमको ऐसा क्या लेकिन क्यों तुम अब पता चल गया गीता मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम यहाँ पर ऐसे मत आना मैं खुद तुमसे मिलने के लिए वहाँ पर आऊंगा हैं दो दिन हो चुके है कॉल नहीं मेसेज नहीं मैं कोई फेस्बूक अप हो क्या जब चाहे लॉग इन करो जब चाहे लॉग आउट कर लो मेरे साथ य आजया बस इस टेंट पर है मैं आता हूँ अभी उदर चल नहीं रहना आ रहा हूं मैं ऐसे करते रहोगे ना तो तुम्हारे धर पी आके सेटल हो जाओंगी सच में अरे लुक इट मी कुछ बोलो के नहीं क्या तुम्हारे साथ बात कर रही हूं मैं बोलो गीता बस टेंट वहाँ है तुम चली जाओ और समझाल कर जाना हूँ हाँ बोलो गीता स्वाती मैं राजा के काउंसे बस में आ रही हूं क्या कहा राजा ने तुम्हें पीचरस्ते में छोड़ दिया ऐसी बात नहीं है यार तुम समझोगी नहीं तुम पुण जी आकर पिको बस भाई इधर है रहे वो इधर ही था वो इधर है यहीं कई होगा गाड़ी यहीं खड़ी है भाई चाहे इसने मंगाई रहे है चाहे आपने परिवार में से किसी का नंबर देंगे क्यों क्योंकि 5 मिन्ट ने सब का तोड़ भड हो जाएगा और एम् बिल्डब को जादा ही हो रहा है जा बाई चाहे चाहिए कि नहीं आपा थैंक यू थैंक यू सर भाई इसको अपना चाहे नहीं चाहिए तुम्हारा फुल मिल्क ही चाहिए आजाओ अब तु भूगतेगा है मुग क्या देख रहा हो जा उबारो तुझ में अभी भी अक्कल नहीं आई डॉक्टर के पाथ जाना ज़रूरी है स्वारी बॉस शेरिंग आटो रुको रुको मैं आ रहा हूं रुको फुदा के मार तुने कमिट्मेंट किया है पूरा तो करना पड़ेगा मैं कुछ नहीं कर सकता अब तेरी बारी है आजा फुको वे चार चार जन मिलकर उसे एक साथ मारो रहे क्या कर रहे हो कमीनो उस दिन आपसे मार खा कर अब तक पेन की लर खा कर समल रहा हूं अब मार खाया तो सिधा पर लोग में जाके सोजाओंगा छोड़ दो मुझे मैं यहीं सोजाता हूं बहुत इंडिलिजेंट है तू ना मर्थ इंजिडे के बच्चों उटके मारों से अब तक देखा हूमर टच अब देख हैमर टच सिख नगित का पर लिए अट बसका जोत है już ुट रहा है युझे को um हुझे को ऩ व तुमिया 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 था यह जोड़ कर चला गया था अइसे बोल रहे थी ना अब वाट्साप पे वीडियो भेर से वो देख देखती हो देखती हूँ अच्छा वा इसके सब ऐसे है अच्छा वा इसके सब ऐसे है क्या हुआ तब है रो ठीक है एए लगे हुए गहाँ पर नमक मत छिड़कों नमक क्यों छिड़कूंगा मैं भैरो उस लड़के ने सब के सामने तुझे पिटा पूरी मार्किट के लोग तेरा मजाग उड़ा रहे हैं समझा तू क्या बोल रहा है हो तेरी पिटाई का वीडियो किसी ने यूट्यूब पर अपलोड कर दिया यह देखो चार लाख लोगों ने देखा और एक लाख लोगों ने लाइक किया इसने से यूट्यूब पर डाला पहले से भाई टेंशन में है डालने वाले का नाम बताओ मुझे आपने बुलाया मुझे राजा यह भेरव एक घायल सांप के बराबर है कब क्या करेगा किसी को पता नहीं हमारे परिवार के बारे में सोचके ही डर लगता है तु एक काम कर जाके एक पुलिस कंप्लेंट कर दे ठीक है चाचा जी है इस विल्दियो में तो मियो नहीं है हाँ मैं हूँ आफिजर अरेजिम अपनी जान को खतरे में डाल कर जान बचाने वाले को एटलिस टेक थैंक्स तो बोलना ही चाहिए नहीं तो बहुत नाइंसा भी होगी मेरी बीवी ने बच्पन में ही उसके माबाप को खो दिया था अब अगर मुझे कुछ हो जाता तो वो बिल्कुल अनाथ हो जाती तुम्हारी वज़े से उसका सिंदूर बच गया थैंक्यू वेरी मच बेटा अब मैं मुद्दे पे आता हूँ तुम्हारे और भेरब के बीच में क्या लखड़ा है तुम्हारे नाम पे खुद मैं एक कंप्लेंट लॉच्च करता हूँ आकाश यस सर अब उस भेरब से डरने की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पर हजार पुलिस के सिक्योर्टी लगा दूं तो भी कम है क्योंकि अपना बबर शेर ही उनके लिए खिला काफी है ऐसे हाई वोल्टेज ट्रांस्वार्मर जैसे हिम्मत यहां किसी में नहीं है मां आपने किसी साधरन व्यक्ति को जनम नहीं दिया है दर और दहशत नाम की चीज को जो नहीं जानता वो है अपना बबर शेर चलता हूं मादी भाई वो कौन है जिसने यूटूब पर तुमारे फोटो पर माहीरो लिखा है क्या बात है गल्फेंड है क्या एई ऐसा कुछ भी नहीं है हुम्.. और हुआ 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 हाँ हाँ राजा गीता, भैरों को मारते वक तुमने वीडियो निकाला हाँ तो पर उसे यूट्यूब पे क्यो अपलोड कर दिया मैंने नो वे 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 वीडियो मेने स्वाती को भेजा था I think she is uploaded it एक मिनिट हाँ, I'll put you on conference but सब कुछ okay ना राजा क्या okay वीडियो अपलोड होने के बाद उसे 16 लाख लोगों ने देखा है ठीक है कॉल को conference में डालो okay किस से पूछ के ये वीडियो को YouTube में डाला सर वो वह वू हलो स्वाती सब के सामने वीडियो बना कर तू यूटीयो में डाल कर मेरे सामने सामने नाटा कर रही है सेरीय तो अब बताता हूं तुझे सार, वो में नहीं हूँ, मेरे फ्रेंट कीता ने वीडियो बनाया था राजा, राजा आप क्या करेंगे? तुम घर में मत रहो, तुम जलदी से मार्केट में चली जाओ मार्केट में? तुम्हारे लिए उस सिर्फ जगाओ कोई नहीं हो सकती है, जलदी जाओ, पास राजा, राजा, मैं आगया होना, फिक्र मत करूँ, बहुत डर लग रहा है मुझे, ठेंक यू, नमस्ता भाई, ठेंक यू, रवी, पेटा, मेरी बेटी ने जो वीडियो बनाया, इसके लिए ये सब हो रहा है, कोई बात ने अंकल, अब ये जगे आपके लिए सेफ नहीं है, आप मेरे घर चले जाएए, वहीं आप सेफ रहेंगे, अगर आपको कोई अतराज ना हो तो, तुम बताओ क्या करेंगे, चलिए, अच्छा, तुम अप्चलताब, राजा, मैं ध्यान रखूगा, राजा, बहुत डर लग रहा है, डरने की ज़रूरत नहीं है, चाचा जी, गीतार उसके माबाब को मैं अपने साथ ले कर आ रहा हूँ, ये बात माँ को बता दीजेगा, अहाँ, ठीक है, संकरा, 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 सांगारा, सांगारा, सांगारा. सांगारा, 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 सांगार मा को बेटे से जूर करने वाला पापी हूँ मैं, तुम जो चाहे सजा दे दो मुझे मामा जी कैसी बात कर रहे हैं हर किसी को तुम्हारे जैसा बेटा मिले कर दो मा किसी बात कर दो हुआ हु मैं घा हुआ है तो इधर क्यों आया है तेरी तकलीफ जानकर तुझे एपपल जूस और हॉरलिक्स पिलाने नहीं आया मैं दो दिन पहले बस्टेंड पे एक अंजान को मारने की कोशिश कर रहा था उसका और तेरा क्या संबंध है उसने तुझे कितना माल दिया वीच रोड में उसने मुझे मारा था सिटी के पूरे लोग ये देख रहे थे तीस लाग लोगों ने यूट्यूब पर देखा पिर भी तुझे उसका कुछ नहीं विगाड़ना एनिवे मिस्टर भैरव बहुत जल्द मुलाकात होगी अब ही पूछा न तुने कि उसने मुझे क्या और कितना दिया उसने मेरी जान की रक्षा दिया अगर मैंने उस कमीने राजा के परिवार में किसी को नहीं मारा तो मेरा नाम भैरव नहीं है कब चिका मालीक ने तुम्हें नहीं बुलाया अच्छ ठीक है जो पैसा है ना उस पैसे में और थोड़ा पैसा डालकर और कि मुझे बुलाए था नहीं तो और मैं क्या बूल रहा था लेकिन करीमला ने बोला मालिक ने बुलाया चारे चुप-चाप मुझे कोई काम नहीं है क्या दिमाग खराब मत कर क्या खस रही हो मॉलिक ने बुलाया यसे जूट क्यों बोला है नहीं बुलाया यह बोला नहीं बुलाया तो मुझे किसको बोलू थेरी तो है करी अगर तेरे पछ गाम नहीं हो तो जाके वेंकट लक्ष्मी का घाग रहो परीमला की नाइटी थो अभे चुनरी बोल रहा हो ध्यान देने के ब क्सप्राइब और पाएब दो किसके बाद बोलेगा और तुम कैसे आद्म हो तुम लोग अगर एसे ही लड़ते रहों कि तुम लोग तो हमारे देश की तरग़ी कहते होगी आई पी एल में आप सीबी कैसे जीतेगी सलमान खान की शादी कैसे होगी बताओ मुझे तुम लोगों के आपस के जगड़ी के उजस्तिक वो वो जो ट्रंप्स है ना अमेरिका का प्रेसिडेंट बन गया जापान में भूकां पाता रहता है वह में अपने विरादरीक लोग आधे नंगे घूमते कमीने चावरे अकबार पढ़ो तेश के जानक अरे संभाल के कुछ नहीं दाया पैर फिसल गया अप्शगुन है ये इसमें अप्शा नहीं जी एक दो मिनिट बैट कर जाओगी तो अच्छा रहेगा अब भी इन सब बातों में विश्वास करते हो क्या चाचा जी क्या बात है अप्शगुन के नाम पे लोग ऐसे टंशन ले रहे हैं ताचा जी अगर आपको कोई अतराज ना हो तो मैं आपके साथ फैक्टरी आना चाहता हूं तुम्हारी ही है वहां आने के लिए तुम मेरी परविशन क्यों ले रहे हो योर्मोस्ट वेलकम मालिक मेरी मदद करो मालिक मेरी मदद करो मालिक मालिक मौन हो तुम उठो पैर क्यों पकड़ रहे हो क्या हुआ कौन हो यार तुम हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह जाजा है अमारी कोशित नाकाम हो गई है ऐसे कैसे में सुआ रहे जिने मैंने भेजा है वो मामुली लोग नहीं है वो लोग जंगल के शिकारी है तो उन लोगों से कैसे मिश हुआ मेरे चाचा पे जिन लोगों ने हमला किया पुलिस उन लोगों से बुच्छ ताच कर रही है जैसे ही उन लोगों ने मूग खोला तेरा मरना कन्फरम है एक शरीफ बाप की अुलाद होकर तो इतना उड़ रहा है तो मेरा दादा तो बहुत गड़िया था और मेरा बाप लोफर एसो की पेदाईश हुँ में उन सबका हरामी पना भराए मेरे अंदर मैं इंडिया के किसी भी जेल में चला जाओं आद से बस एक पोनी काफी है तेरी फैमिली का अब से काउंड आउन शिरू तुम कोर में मेडिकल चलाने वाला तेरा मामा पुबली के रेजिस्टर आफिस में काम करने वाला तेरा चाचा बैंगलॉर में तेरी बहन की बेटी सबको आदूगा किस ने दिया है अड्रेस क्यों रहे चेन्नेई में रहते हैं मेरे बड़े मामा मैसूर में रहती है मेरी बेजाफूर में रहता है मेरा भतीजा मुंबई में रहते है मेरे बड़े पापा चिक मंगलूर में रहते है मेरे छोटे मामा सबका एड्रेस लिख ले अगर किसी को तुने हाथ भी लगाया न तो तेरे ये हाथ काटके कहां डालूँगा तुझे अच्छे से पता है रतन किदर है रतन यह वीडियो देख आप है बेटा मैं इससे ने छोड़ूंगा मैं इससे ने छोड़ूंगा मां मैं इसकी जान ले लूंगा मां रतन यह ले बेटा उसे मत छोड़ना उसे बिल्कुल मत छोड़ना उसे देखो बेहन यह बाहूबली सिनेमा में अनुषका शेटी पहने वी थी उसके बाद और माल दिखारे इसे दिपिका पड़ूकोर्ण ने राम लीला मूवी में पहना था ए गीता यह कलर देखो तुम पर बहुत अच्छा लगेगा नाई आंटी क्यों मेरे उनको डार कलर बिल्कुल पसंद नहीं हैं तेरे वो क्या कौन है बता ना कौन है और कौन होगा दव वन अनूली राज विराज राज राज हो हैलो ऐसे जोक मत मार गीता पत्थर माने से फल गिरते हैं फल से पत्थर नहीं गिरते हैं मतलब स्कूल टाइम से ही मेरे भाई के उपर तेरे जिसा घुझार लड़के लाइन मारती थी लेकिन मेरे भाई 내 किसी को भाव नहीं दिया ओ हेलो, मैं भी कुछ कम नहीं हुआ, समझो, बारिश होती थी न, तो सारे लड़के मेरे घर के सामने लंबी लाइन लगा कर खड़े हो जाते थे अरे भगवान, हम छाता लाना भूल गए न हेलो, यह तुम्हारा फैन है न तुम सबको यही लग रहा है न, यह वन बे लव स्टोरी है तो फिर, राजा भी मुझसे प्यार करता है राजा, भी मानने के, मैं भी नहीं मानूगा ऐसा कि नहीं हो सकता, इधर देख, राजा हम सबका बेटा है हमारे परमेशन के बिना, अकेलर डिसिजन नहीं ले सकता मतलब, मैं जूर बोल रही हूँ, क्या? क्या? मैं जूर बोल रही हूँ वेलगूल हे, राजा आ गया ओके-ओके, तुम सब जाकर छुप जाओ आई विल प्रूव इट ती यू राइट नाव जल दी, मेरा हाथी जाओ, जल दी, ओ अंकल आपे जाओ है, हाई घर के हरे कोने में आज कोई ना कोई चुप कर बैठा हुआ है जरूर कुछ कड़बड है बैठे, गीता जी क्या समाचार है ऐसा भी बोल रहा है ये सब छोड़ो तुमने मुझे पहली बार कब प्रपोस किया था याद है तुम्हें प्रपोस? गीता जी, मैंने कब आपको प्रपोस किया है क्या मतलब? देखिए, चंदा मामा को दिखा कर हम बच्चे को बहला सकते हैं पर बच्चे को दिखा कर हम चंदा मामा को नहीं बहला सकते क्या बोल रहे हो? और आप भी क्या बोल रही है अगर आप चाहती तो मुझे प्रपोस कर सकती है वैसे आप दिखने में इतनी बुरी भी नहीं है, मैं थोड़ा बहुत अट्जस्ट कर लूँगा, देखिए, इस मामले में मैं अखिला डिश्रियन नहीं ले सकता हूँ, मेरी मा, मेरी चाची, मेरी छोटी बुआ, मेरी बैहन, मेरा कुता, मेरा ग्याहा तक की मेरी घोडे का भी बहुत इंपोर्टेंट है, घोड़ा, हाँ, बिल्कुल, वो मेरी फैमिली का हीरो है, चोटी मा, चाची, चोटी मा, आप सब यहाँ पर, आप सब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हमने बोला था ना, हम सब ओके बोलने से ही हमारा भाई ओके बोलेगा, तुने भी ओके बोल तेरे को ओके नहीं है, चाची आपने भी ओके बोला, मतलब आप सब ओके बोला है, कागा जी आपकी भी ओके है, इसका मतलब मेरे भी ओके है, चल ओके बोल दिया, आई लव यू, जा, आइश कर, और ये ले, अपना वाटसप, स्टेटर्स, डीपी, इंस्टाग्राम, सब क कहां पे ड्रॉप करूँ, ऐसे जूट बोल रहे थी, वो क्यों, सब के सामने तुमसे बात नहीं कर पा रहे थी, इसलिए जूट बोल कर तुम्हारे साथ आ गई, देखो, मैं भी कोड जा रहा हूं जानू, मैं भी राजा आती हूं, लेकिन क्यों, तुम्हारे सिक्योरिटी बन कर, सिक्योरिटी बन कर, हाँ न बाबा, मेरे राजा के दुश्मन बहुत है न, कहीं कुछ आगे पीछे हो गया तो, अगर तुम पे कोई हमला करेगा न, उसे मैं अपने उपर ले लूँगी, तुम्हारे को, मैं भी आता हूं हाँ, गीता, हालो राजा, उस दिन थैतर में S.P. को मानने की जिसने कोसिश की थी न, उसका पीछा कर रही हूं मैं, चल्दी आजा, तुम उसे फॉलो करों मैं आ रहा हूं, औ्टो, मैं एडूस बताती हूं तमको चल्दी आजा, तुम उसे फॉलो करती रहों मैं अकुमार मेरे पीछे ही आ रहा हूँ सर मैं कॉल तो कॉन्फरेंस में डालता हूँ आजा यही है यही है बस मेरे पीछे आते रहा हूँ ए तुझा मैं इसके पीछे हूँ मैं इसके पीछे हूँ वो आगे से लेट में मिड़ा है अब आजा एए किसके लिए फालो कर रही है तुझा कौन है तुझा राजा यही है यही है आरे आरे जल्दी आ आ जाँ आरे जल्दी आ आ जाँ इसके लिए पैर चाटने वाले तेरे डिपार्टमेंट में बहुत जन है मेरे अरेस्ट होने से सबुछ खतम हो जाएगा क्या भाई सूर्य अरेस्ट हो गया है क्या बग रहा है एस्पी और राजा ने मिलके उसे अंदर कर दिया वो दोनों एक साथ कैसे मिले आपके धंदे के बारे में पता चल गया तो दोनों एक हो गए तू कुछ भी बोलका मेरा दिमाग बग खताब कर पता है पता है वो सूरी अरेस्ट हो गया अरे उसको छोड़ एस्पी तुझे अरेस्ट करने के लिए वारंट रिडी कर रहा है करने दो करने दो मुझे उसमें से कैसे बहार निकलना है मैं अच्छे से जानता हूं मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके मुताबिक एस्पी ने तुम्हारा इन्काउंटर करने का प्लान बनाया है आजा आजा मेरे कले लग जा ते करीम अलग जाके भाई के लिए एक फल लेकिया कौन सा फल जाके ले ले केले का फल मैं लेकर आओं रहने दो महीं लेकिया तो खोट पमीनद बेटीकर मुझे केला लानी के लिए बोल रहा हूँ दूछ halten चिविए केला का इसेजिक कन दिया फटिषियेप क्यों तुमने क्या पूछा कैले का फल वह तुम लोगों का प्राबलम क्या है अरे फल लाने के लिए कहा था बिना चिलके का फल लेके आई यह इतनी हिम्मत बढ़ गई इसकी आभी बताओ इसे कैसे चोड़ू तुमने क्या पुछा केला लाने को दिया न वो शिलके वाला अरे बापरे अरे इंसान फल को खाता है बंदर शिलका खाता है तुम इंसान है कि बंदर इंसान इसके हाथ में अमरित नहीं जहर है इसने हाथ कहां कहां डाला होगा कहां कहां खुजाय होगा इसके हाथ से खाऊं पिले को गंदे कपड़े से क्यों साब कर रहे हो पचास लाइक की गाडी को साब करने वाले कपड़े से इस केले को साppen पर के दे रहा हो तुझे तो तुझे यह गंदा लग रहा है केले खा हो compliant अचिभाए yani हाँ नाइल Northern!! I'm a detox deels ! कपड़ी जैसी क्यों दो रहे हो थुप इस दरिदिद्दिकी को देखने के बाद मैं लाइफ में क horns पकेला कभी नहीं मैं खा पाउंगा नहीं नहीं गवागा गवागा अभे वह साफ सुत्रा पांई चुद्ध गंगा का पानी है चाहाओ अब इस केले को तेरे लिए साफ क्यार गया है तुने इस केले की वज़ासे हम सबक्वर परबात किया है समझा इस लिए प्षब ये एक एप नबचे पने गाओ अर। मैंने सब लोग इसको केला खिला है खिला है बोली सर शूरी उनका नाम बताने के लिए बहुत ही घबरा रहा है मेरे हिसाब से कोई बहुत बढ़ा प्लान चुपा रहा है कुछ भी हो तुमारे फैमली मेंबर्स को खुशिया रहने के लिए बहुत ही घबरा रहा है मेरे हिसाब से कोई बहुत बढ़ा प्लान चुपा रहा है कुछ भी हो तुमारे फैंबली मेंबर्स को मिशिया रहने के लिए पहूं कि राजा वो पांच मिनिट में यहां आएगा ठीक है चीका कि अच्छी थे कर दो कि अच्छी थे हैं चीका ब्लू टीशिट में देख वो आदमी कौन है ठीक है ठीक है छोड़ो जोड़ो चल ले जा रहे हैं मुझे छोड़ो मुझे ये मुझे बहुत खदरनाक लग रहा है राजा गन भी है इसके पास कौन है रे तू मेरा नाम रतन है मैं चोथपूर से आया हूँ राश्ठाकूर पूरे राजस्तान में अववेज सुपारी के दंदे का पेताज बाश्रा है जहां राश्ठाकूर था वहां के मेरे पिताजी जिल्ला कलेक्टर से उन्होंने उसके उपर बहुत सारे केस लगाए सुनिये, मर जाएए, अंदर आजाएए तुछ नहीं होगा, डरो मत, डरो मत मेरी बात सुनिये रहो, अब आतरा जाएए मेरे पिताजी की जान लेकर भैरव ने ये साबित कर दिया कि वो दोनों पुलिस और कानुन के उपर है उसने मेरे पिता को मेरे आखों के सामने मारा और मैं कुछ भी ने कर सका पुलिस के रेकॉर्ड में भैरव अब मर चुका है हम सब भी उसे मरावा मानते थे मगर आपके वीडियो से पता लगा कि वो कमिना अब भी जिन्दा है उसने मेरा ही घर नहीं, बहुत सारे घरों को बरबाद किया है मैं उसे नहीं छोड़ूँगा भाई, मैं उसे नहीं छोड़ूँगा, मैं उसे मा दूँगा एए एए सुन, तु अपनी मा का ध्यान रख, मैं बोल रहा हूं न, मैं उस भैरव को देख लूँगा नए भाईया, अब जा, करीम भाई इसे लेके जाओ, चलो, ठीक है राजा, जल्दबाजी मत करें, तो क्या करूं मैं, और कितने दिन मैं इस तरह शांत बैठा रहूं, उसकी वज़ाते न जाने कितने खर बरबाद हुए, अब और नहीं होंगे आज की रात पूजा के बाद, उस भैरव का अंत होगा मतलब? कोई भी कारण की वज़ा से, इस कैच मिस नहीं होना चाहिए ठीक है भाई अपने पास यही लास्ट चांस है, मैं एदर से निखलता हूँ, समझे ठीक है अजिए उसमें पर शॉच्ट कि झालब अजिए वहाँ इस वहाँ सब्सक्राइब वहाँ इस आए भी पर शॉच्ट पर उक्ट आए आए अज़ा आए, आए आए, आए आए वोन जोन में है दुश्मन दिखा दिखा तू अपना दम, निभा निभा तू तू अपना धरं, छुपए शुपए है वो दुश्मन, आज बच्छे ना पहरी तेरे जीवन के युद्ध में जल ना तू ना किसी सेड़ा वक्म सिखादेयाज मैं है तोह स्किपपा तू ये दिखा देयाज एपने जो भी तेरे उनको आज बाचाले ए शत्रू जो भी तेरे यहां उनको हारा दे रक्षास पर अपनोंकी शत्रू को मिटा दे झाल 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 कि अब से अब सकता ते निए गलोगल Oh, Oh, Oh Oh चाचा जी लावनिया अरे आप लोग टेंशन में क्यों है वो बिल्कुल ठीक है एक छोड़ा से एक्सिडेंट हुआ था बस पर आप लोग यहां पर क्यों आ गए आप सब इतने खामोश क्यों है क्या हुआ क्या बात है बोलो क्या हुआ चिका क्या हुआ बोल बोलो क्या हुआ बोलो क्या है मुझे से बहुत बड़ी गल्दी हुई मा, आपने कहा था उस दिन उसका हाथ तोड़ दो, पर मैंने उसे जाने दिया, अगर मैंने उसे उस दिन खत्म कर दिया होता तो, और ये सब नहीं होता मा, आपकी इस हालत के लिए मैं जिम्मेदार हूँ, मैं आप से बिंती करता हूँ, मुझे छोड़ कर मत जाना, उस भैरव को तो, अब मैं खत्म करूँगा, और उस दानव को अंद करने की शक्ती, मुझे आप देंगी मा, जोड़पूर में जोड़पूर में है, वे दिन 48 आवर्स में उसको अरेस्ट करूँगा, उसने मेरी माँ पर हमला करवाया है, आपके अरेस्ट करने का मैं इनकिजार नहीं करूँगा, राजा, उस दिन मेरी और मेरी बीवी की जन बचाई इस बात का इडवांटेज ले रहा है तो, मुझे हलके में मतले, उस भैरफ को अगर तुने मारा तो मैं खोड़ा कर तुझे हरेस्ट करूँगा, ऐसा बोलूगा समझा गया है, बिल्कुल नहीं, उसे तो अब तेरे हाथों से मरना ही होगा, राम ने रावन का वद किया तो किसी ने भी उसको खुनी कहकर नहीं कुखा, वीर धीर शूर वीर कहा, उसने तेरी फैमली के साथ जो न्याई किया है, उसके लिए उसको मरना ही होगा, कुछ भी हो जाए मैं देखरूँगा, तो, किल इंज! भैरव और राच्ठाकुर दोनों साथ में रहते हैं, अभी उनसे मिलना बहुत मुश्किल है, बेटा! मा ये राजा है, इनकी मा को भी भैरव ने मारनी की कोशिश की थी, नमस्ते! उसने हमारी ही नहीं बहुतों की जिन्देगी बरबाद की है, उसे मत चोड़ना बेटा, उसे चोड़ना नहीं, उसे मत चोड़ना, उसे नहीं चोड़ना उसे! सुनो, किसी बहालत में मुझे राच्ठाकुर से मिलना है, एक ही राच्ठा है, पर बहुत मुश्किल है, पर वह नहीं! फोन पे कल जिसके बारे में बात की थी न यह यह वो चल बैट ए सिर्फ यह जाएगा चल बैट डूंट बोरी के यह बढू बड़ो के यह वो के यह लो बड़ो बड़ो यह जिसके बड़ो क्रेका क्या नाम है कहां के हो मदरासी हो करनाटक आहां मदरासी हो करनाटकी हो सब एक ही है चल बोल मदरासी ये बताओ के यहां किस लिए आया है सुपारी देने आया हूँ सुपारी? किसका सुपारी? पहले रेट बताओ सुपारी देने? बिना नाम बताए दाम जानना चाहता है पचास लाग पाँच लाग एडवांस चल मद्रासी अब नाम बता भैर ओफ कौन? भैर ओफ इतने दिन तुझे कैसे मारना है सोचकर तिमाग खराब होता था लेकिन तोने खुद यहां आकर अपने आपको फसा दिया है एए तो सिर्फ अपने ही इलाके मेरा राजा है इधर मेरा ठाकुर ही राजा है अगर इसका दिल चाहे तो सिर्फ पाच ही मिनट काफी है यहां बैठे बैठे ही तेरी सारी फैमली को उड़ा के रख देगा तुने मेरे ही इलाके में कदम रख कर बहुत बड़ी गलती कर दी इधर सिर्फ एक ही शेर है और वोंग है कनफर्म क्या रे कनफर्म हंटर हूँ मैं सिर्फ मद्रासी नहीं हिंदोस्तानी हूँ मैं पांच मिनिट में मेरे पूरे परिवार को खत्म करेगा ऐसा कहा था न तुने तेरे सामने खड़ा हूँ पहले मुझे खत्म करके दिखा मैं सिर्फ एक स्टेट का राजा नहीं हूँ जिधर कदम रखता हूँ वहां का राजा मैं बन जाता हूँ हूँ अफ बाज हाँ पां़ पां़ पाई पां़ पां़ लुट वूख वूब यह रेचेन... मराजिमी दूपूपू, मंदल,कड़कड़की से मिंदलू... मराजिमी दूपू,मंदल,कड़कड़की सिम्दलू.. मेरी माँ पर हमला करवाया तूने मुझे मत मारो, मुझे मत मारो ब्रीज मेरे से गल्पी हो गई मेरे माँ की कसम अब से गल्पी नहीं करूँगा महा के उपर कसम खाके बोल रहा हूँ मुझे क्रिपा करके छोड़ दो क्रिपा करके मुझे माँ कर दो आगे से जिकलती नहीं करूँगा क्रिपा कर दो आगे जिकलती नहीं कर दोड़ दो क्रिपा कर दो क्रिपा कर दो साहु कारा, साहु कारा, साहु कारा परकनיות के सिंह घुक्रा, करता हो, भोला… परा सिरित Taco, भूल! परिर नियक्यक्यक्यु, परिर सो भूल, आघी खिरने, तर्दा जिद वघ्ज काया, ओर करे दूदि इलें बीसी, आप वले जिद अन्जन तुता कर दो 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 कर झाहुआ झाहुआ।